आज हमारी सरकार किसानों की लंबे हड़ताल, लंबे समय के बावजूद भी मांग नहीं मान पा रही है। उसके पीछे जो वजह बताई जाती है कि इसका दस हजार करोड़ रुपए भारत सरकार पर बोझ आएगा। मैं भारत सरकार को आश्वस्त करना चाहूँगा, भारत सरकार को गारंटी देना चाहूँगा कि उसके ऊपर एक रुपए का भी बर्डन नहीं आएगा। हम न केवल किसानों को एक एमएसपी दे पाएंगे, बल्कि उसके खेत में काम करने के लिए जो श्रमजीवी लोग हैं, एज ए सर्विस प्रोवाइडर पहुंचेंगे। वह जो फसल के बारे में वो निर्णय लेते हैं, वह बीज लेके जाएंगे, उसके खेत में दस फीट गहरी खाई खोदेंगे, छेदों वाली टाइल्स लगाएंगे, गौशालाएं खोलेंगे, गायें जो है ब्रीडिंग सेंटर के माध्यम से अच्छी नस्ल की गायों का प्रजनन किया जाएगा और ये गायें जो है टेक्नोलॉजी डिसाइड करेगी कि कहाँ पर जो है तैयार हो चुकी हैं उनकी गौशालाएं, वहाँ पहुँचेगी। अच्छी बात यह है कि इतने सारे काम करने के लिए जो धन का व्यय हो रहा है उसे किसान को नहीं देना है, ना ही उसे ऋण लेना है, ना ही उसे सरकार सब्सिडी के लिए कोई आवेदन लगाना है। और जो उसके खाद्यान्न पैदा होंगे वहाँ पर दो टीम पहुंचेंगी, एक टीम क्वालिटी कंट्रोल के लिए पहुंचेगी और दूसरी टीम पैकेजिंग के लिए। पैकेजिंग में क्यूआर कोड रहेगा जो न केवल कृषक को बल्कि कृषक के प्रत्येक फॉर्म को और आगे चल के तो पेड़ों को भी आइडेंटिफाई कर सकेगी और जो क्वालिटी कंट्रोल टीम है वो बता सकेगी कि किस चीज़ का जो है टेस्ट कैसा है, फिजिकल शेप कैसा है, इसके हिसाब से उसकी क्वालिटी निर्धारण होगी, उसके हिसाब से उसका दाम निर्धारण होगा। और किसान को एक एमएसपी खाद्यान्न के खेत के से निकलने ते ही मिल जाएगा। कितनी अच्छी बात है कि किसान को अपना खाद्यान्न लेकर मंडियों में नहीं भटकना होगा। आज मंडियों में कितनी गड़बड़ियां हैं, मिलावटें हैं, किसानों का शोषण है, नगद पैसा देने के लिए दो दो परसेंट जो है ना पैसा ले लिया जाता है। आज किसान बिना किसी मार्गदर्शन के कारण, कहीं ओवर प्रोडक्शन के कारण, कहीं अंडर प्रोडक्शन के कारण पिस रहा है, जूझ रहा है, घुट रहा है। इस मॉडल के तहत एक एमएसपी किसान को मिल जाएगी और भारत सरकार के पैसे के ऊपर एक पैसे का बोझ नहीं आएगा। वन एमएसपी मिलने के बाद भी किसान ही इस खाद्यान्न का मालिक बना रहेगा। बैकएंड टेक्नोलॉजी कैलकुलेट करेगी कि ये खाद्यान्न जाएगा कहाँ और वो इस आधार पर तय किया जाएगा कि इसको खाने वाला कहाँ बैठा है। तो जहाँ खाने वाले बैठा है वहाँ पे कितनी क्वांटिटी की आवश्यकता है, बैकएंड इंजन उसे कैलकुलेट करेगा, उसी के आधार पर उस क्षेत्र के वेयर हाउसेस, होलसेलर और रिटेलर के पास वो माल पहुंचेगा। क्योंकि व्यापारियों को अब माल खरीदना नहीं है, लिहाजा उन्हें पूंजी नहीं लगाना होगी। आज हमारे व्यापारी इन के प्रकार से सस्ते दर पर खरीदने की कोशिश करते हैं और उसे होल्ड करके एक आर्टिफिशियल स्केरसिटी पैदा करके महँगे दामों पर बेचते हैं और कंज्यूमर जो है बड़े चढ़े दामों पर खरीदने के लिए विवश है। इस मॉडल के तहत व्यापारी किसान खाद्यान्न का मालिक नहीं है, लिहाजा वो होर्डिंग करने की स्थिति में नहीं होगा। एक व्यापारी का स्टेटस व्यापारी से बदलकर एक सर्विस प्रोवाइड करने वाला है, लिहाजा वेयर हाउस का, होलसेलर का, रिटेलर का और होम डिलीवरी के से जुड़े हुए लोगों का काम सर्विस देना है और उनकी दी गई सर्विस के अनुरूप उन्हें भुगतान मिलेगा। लिहाजा व्यापारी बिना किसी दिक्कत के, बिना पूंजी के, जो उसको संस्थागत व्यवस्था है उसके तहत काम करते हुए उसे सर्विस प्रोवाइडर की फीस मिलेगी और वो फीस जो है उसकी सेवाएँ के साथ ही उसको भुगतान हो जाएगा और भुगतान उसको किसान के कॉस्ट सेटलिंग अकाउंट से मिलेगा। यह खाद्यान्न कंज्यूमर को एक बड़ी राहत देते हुए मात्र तीन एमएसपी पर मिलेगा और जो दो एमएसपी बची हुई हैं ये एमएसपी किसान के कॉस्ट सेटलिंग अकाउंट में जाएँगी। इसी कॉस्ट सेटलिंग अकाउंट से किसान के खेत में जो इनपुट लगाए जा रहे हैं, जो श्रम जा श्रमजीवी जा रहे हैं, जो सर्विस प्रोवाइडर जा रहे हैं, जो खंती खुद रही है, गौशालाएँ बन रही हैं, आदि आदि सभी काम जो है वह भुगतान इसी फंड से होने वाला है। रोजगार गारंटी के तहत जो सर्विस प्रोवाइडर एसेट जनरेट करेंगे उस एसेट्स के इक्विवेलेंट भारत विकास निधि पैदा होगी। यह भारत विकास निधि एक भारत विकास निधि 1.1 रुपये के बराबर होगी। लिहाजा सिस्टम में जिनके पास भारत विकास निधि नहीं मिल रही है, वो दो परसेंट का फीस देकर भारत विकास निधि खरीद सकते हैं और दो रुपये देंगे, सौ रुपये मिलेंगे, सौ सौ विकास निधि भारत विकास निधि मिलेगी, जिसकी वैल्यू एक सौ दस रुपये के बराबर होगी। लिहाजा खरीदने वाले को शुद्ध आठ परसेंट का लाभ मिलेगा। चूँकि सभी चीज़ें भारत के निर्माण के लिए काम होने वाली हैं और जो भी एसेट जनरेट होगी उसके इक्विवेलेंट भारत विकास निधि ऑटो जनरेट हो जाएगी। लिहाजा भारत को ना तो एफडीआई के ऊपर डिपेंडेंट होगा, ना बाहर के पैसे के लिए डिपेंडेंट होना पड़ेगा और इस पूरी व्यवस्था में भारत सरकार के ऊपर बोझ जीरो आएगा। भाइयों बताइए, ऐसी अद्भुत व्यवस्था हमारे किसान चाहेंगे कि नहीं चाहेंगे? यदि किसान चाहेंगे तो मैं आपसे अनुरोध करता हूं, इसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में CrimeFreeBharat मिशन ऐप की लिंक दी गई है, उसे क्लिक करके डाउनलोड करके ज्वाइन करें और प्रोफाइल के नीचे शेयर ऑन व्हाट्सएप आदि के माध्यम से आप अपने से जुड़े अपने घर के लोग, अपने रिश्तेदार, अपने पड़ोसी, अपने मित्र, अपने युवा साथी, अपने बुजुर्ग नागरिक और जिन संस्थाओं से आप वर्षों से जुड़े हुए हैं उनके पास ये भेजिए, उनकी सूची बनाकर उनसे बात करिए, जो जो सहमत होता जाता है उसे शपथ दिलाइए और जोड़ दीजिए। मात्र नौ दिन में महाचमत्कार हो जाएगा और आपको एक एमएसपी भी मिलेगी, खाद्यान्न के मालिक आप बने रहेंगे, आपके खेत में आपको कोई ऋण नहीं लेना होगा, आपके खेत में करोड़ों का काम भी होगा और ये देश जो है महापरिवर्तित भारत होगा। जो गौशालाओं से जीवामृत, घन अमृत, माइक्रोब्स, अर्थवॉर्म जैसी बहुत सारी चीज़ों से किसानों की मिट्टी जो कि अब मृत प्राय हो गई है और केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड के कारण कैंसर कारक हो गई है, कैंसर जनक हो गई है, वो पुनः सौंधी हो जाएगी, खुशबू हो जाएगी, उसमें फ्रेंडली बैक्टीरिया बैक्टीरिया पहुंच जाएंगे, उसका कार्बन कंटेंट पॉइंट वन से बढ़कर पॉइंट नाइन और पॉइंट नाइन नाइन हो जाएगा। हमारी मिट्टी पूरी तरह से उपजाऊ होगी और लाभदायी भी होगी, बीमारियों से हमें मुक्ति मिलेगी। जो दस फुट गहरी खंती खोदी जा रही है, खाई खोदी जा रही है और उसमें पूरे बारह माह पानी के लेवल को मेंटेन किया जाएगा। लिहाजा दो या तीन अधिकतम पाँच सालों में हमारे पानी का स्तर फिर से आठ फीट पर आ जाएगा, नौ फीट पर आ जाएगा।
हम जो एक्सेस फ्लड वाटर होता है, जिससे बाढ़ होती है, लिहाजा भारत बाढ़ मुक्त भी होगा और चूंकि आठ फीट पर पानी होगा, लिहाजा सूखा मुक्त भी होगा। मैं अपने किसान भाइयों से निवेदन करता हूं कि अब आपको हड़ताल करने की ज़रूरत नहीं है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, CrimeFreeBharat ऐप को डाउनलोड करके उससे जुड़ जाइए, अपने घर वालों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने पड़ोसियों को जोड़िए और CrimeFreeBharat समर्थित उम्मीदवार को अपना अमूल्य वोट देकर उसे विजय बनाइए और यह व्यवस्था आपको पे एक तस्तरी में परोसे ढंग से मिल जाएगी और इसके लिए आपको ना कोई अनशन करना पड़ेगा, ना हड़ताल करना पड़ेगी, ना भीख मांगना पड़ेगी। आओ हम ऐसे भारत का निर्माण करें।